जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का HPTET 2024 की साइकोलॉजी की सीरीज में हार्दिक स्वागत है। आज क्लास फोर्थ आपके लिए रहेगी, जिसमें HPTET 2024 के एग्जाम के लिए हम एक बार फिर से साइकोलॉजी को डिस्कस करेंगे। आपके डिफरेंट एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए रहेगा, कम गति से सीखने वाले बच्चों की मुख्य विशेषता क्या होती है? आपको एक मेन कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है स्लो लर्नर की, जो बच्चे कम गति से सीख पाते हैं। पहला ऑप्शन है उनमें से किसी न किसी प्रकार की अक्षमता होती है, यानी कि उनके अंदर कोई एक डिसेबिलिटी है जो अफेक्ट करती है उनकी लर्निंग और Education अचीवमेंट को। सेकंड है सिर्फ उन्हें गणित में कठिनाई है, उन्हें सिर्फ इंग्लिश में कठिनाई है, या नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का right answer option number A रहेगा, क्योंकि जो स्लो लर्नर होते हैं उनमें कोई ना कोई एक डिसेबिलिटी होती है और वो डिसेबिलिटी उनकी लर्निंग को, उनके Education अचीवमेंट को कहीं ना कहीं पे अफेक्ट करती है, जिस वजह से वो प्रॉपर स्पीड के साथ नहीं सीख पाते हैं और वो स्लो लर्नर बन जाते हैं। सो ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> निम्न में से कौन सी क्षमता केवल जन्मजात होती है? ऐसी कौन सी डिसेबिलिटी है जो इनेट होती है, बाय बर्थ होती है बच्चे के अंदर? पहला है विजन, सेकंड हियरिंग, थर्ड है डीफ एंड लास्ट है रिटार्डेड। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर सी है, डीफ। अगर कोई बच्चा बहरा है, ठीक है, या फिर <clears throat> वो बिल्कुल भी बोल नहीं पाता है, तो ये जो है वो बाय बर्थ उसको प्रॉब्लम हो सकती है as compare to other option. Then option C is the right answer. Next question है, निम्न में से कौन सी इकाई का उपयोग सुनने की क्षमता के लिए किया जाता है? ये आपका साइंस का क्वेश्चन भी रहेगा और साइंस की फॉर्म में आपसे साइकोलॉजी में पूछा गया है। जब किसी का हेयरिंग टेस्ट किया जाता है कि सुनने की क्षमता कितनी है उसकी, तो हेयरिंग के क्या होते हैं, यूनिट होते हैं, कितने यूनिट तक वो सुन पा रहा है, तो उस चीज को कहा जाता है डेसिबल में। ये बेसिकली साइंस का ही क्वेश्चन है और <clears throat> disability के चैप्टर में इसको एड ऑन कर दिया जाता है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो साउंड के यूनिट होते हैं, ध्वनि की इकाई जो होती है वो होती है डेसिबल, इसीलिए यहाँ पे सुनने की बात की गई है। क्या सुनना है? ध्वनि को सुनना है, साउंड को सुनना है, इसलिए उसको डेसिबल में मेजर किया जाता है। Option B is the right answer. Next one, <clears throat> किस प्रकार के बच्चों की शिक्षा हेतु सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता है? ये क्वेश्चन आपको प्रीवियस क्लास में भी करवाया गया था। <clears throat> ऐसे कौन से टाइप के बच्चे हैं जिनको साइन लैंग्वेज हम यूज करते हैं, ठीक है, उनको सांकेतिक भाषा सिंबल्स का यूज किया जाता है। तो पहला ऑप्शन है कि विजुअल एम्पेयर, जिनको दिखाई नहीं देता है। सेकंड है जो बहरे हैं या जिनको बोल नहीं पाते हैं, जो मेंटली रिटार्डेड हैं, या नन ऑफ these. देखिए साइन का हम किसको यूज करेंगे, यानी कि हम बोल नहीं पा रहे हैं, ठीक है, हम बोल के नहीं उनको सिंबल से समझाएंगे। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि आप एक आयत, आपने आयत देखा है, तो बच्चों <clears throat> जो बहरा बच्चा होगा या जो बोल नहीं पाता उसको तो वो चीज़ समझ नहीं आएगी, तो मैं क्या करूँगा वहाँ पे एक पिक्चर उसको बता दूंगा या सिंबल से, ठीक है। अगर किसी को बुलाना है तो अपने हाथ से इशारा करूंगा कि यहाँ पे आओ, तो वो किसके लिए आएगा, जो बहरा है, सुनाई नहीं देता लेकिन वो समझ सकता उस चीज़ को। सो ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। ये आपकी क्लास थर्ड में भी आपके लिए क्वेश्चन एड ऑन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चे कौन होते हैं? यहाँ पे टैलेंटेड या गिफ्टेड बच्चों की बात की गई है, कौन होते हैं उनकी आपको एक कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है। सबसे पहला है बिना किसी सहायता से जो है वो अपना काम कर लेते हैं, अपना पूर्ण विकास कर लेते हैं। सेकंड है मानव के लिए महत्वपूर्ण किसी भी असभावत अच्छा निष्पादन करते हैं, यानी कि अपनी जो है वो एक बेस्ट परफॉर्मेंस जो है वो शो करते हैं। थर्ड है शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं और सामाजिक क्रियाओं में अच्छे नहीं होते, ये तो बिल्कुल ही गलत है, ठीक है। गिफ्टेड तो यहाँ पे आएंगे नहीं कि वो फिजिकली वीक होते हैं, अपने शिक्षकों को पसंद नहीं करते, तो ये तो नेगेटिव पॉइंट दिए, ये भी नहीं आएगा, ठीक है। या तो वो बिना किसी सहायता से पूर्ण विकास करते हैं, पर ऐसा नहीं है, हर किसी के जो पोटेंशियल्स हैं उनको डेवलप करने के लिए हमें किसी ना किसी की सहायता लेनी पड़ती है, तो अपनी जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा वहां पे शो करते हैं। Then option B जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में जो संवर्धन होता है, एक्सेलेरेशन, संगठन का अर्थ क्या होता है? एक्सेलेरेशन का अर्थ क्या होता है आपको पूछा गया in the context of gifted child. आपको एक्सेलेरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मीनिंग बताना क्या होता है। ऐसे विद्यार्थियों का वर्तमान स्तर ग्रेड को छोड़कर अगले उच्च स्तर पर जाना, ग्रेड में प्रॉक्स करना, ठीक है, हाईएस्ट ग्रेड प्राप्त करना, ये है। सेकंड है कि असेसमेंट प्रोसेस को जनरलाइज करना। थर्ड है इम्प्रूव करना Education एक्टिविटीज़ को, एंड फोर्थ है को Education एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना, उनको बढ़ावा देना। तो देखिए एक्सेलेरेशन का मतलब क्या होता है, एक सिंपल सी लैंग्वेज में अभी आप इसको याद कर सकते हो। एक्सेलेरेट करना, एक्सेलेरेट करने का मतलब होता है बढ़ोतरी। जैसे स्कूटी बाइक में क्या करते हैं हम, एक्सेलेरेट करते हैं, ठीक है। एक्सेलेरेशन का मतलब होता है हमने स्पीड दी। जो एक्सेलेरेटर होता है वो क्या करता है, उस टायर को रोटेट करता है, मोटर को पावर देता है, मोटर क्या करती है, टायर को घुमाती है, जिस वजह से हमारी जो गाड़ी है वो आगे चलती है। तो एक्सेलरेट का मतलब क्या होता है, हमने स्पीड दी, यानी कि एक चीज से हम कहाँ चले गए, उच्च स्तर पे चले गए, छोटी से बड़ी पे चले गए। तो वर्तमान स्तर से जो है वो हम कहाँ जा रहे हैं, उच्च स्तर पे जा रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए कौन सी गतिविधि सबसे उपयुक्त होगी, कौन सी एक्टिविटी जो है वो सुटेबल है टैलेंटेड स्टूडेंट्स के लिए। सबसे पहला है हाल में हुए स्कूल मैच का प्रतिवेदन करना, ठीक है, रिपोर्ट बनाना, ठीक है। सेकंड है कि उनको कोई एक नाटक लिखना है, ओरिजिनल प्ले कोई स्कूल में हुआ उसका जो कॉन्सेप्ट है उसको वो लिखेंगे।
सेकंड है 5 पाठों के अंत में दिए गए अभ्यास को एक बार हल करना, ठीक है, कि 5 चैप्टर के उनको एक्सरसाइज दे दी, उनको वो सॉल्व करेंगे, या फिर शिक्षक दिवस पर कक्षा को पढ़ाना। तो कौन सी एक्टिविटी जो है वो आप टैलेंटेड स्टूडेंट्स के लिए लिखवाएंगे करेंगे या आप उनके लिए जो है वो देंगे। देखिए टैलेंटेड स्टूडेंट का मतलब क्या होता है, जब वो किसी चीज़ में अपना दिमाग का यूज़ करें, ठीक है, अपने मेंटल पावर का यूज़ करें। तो मेंटल पावर का यूज़ इन ऑप्शन में जो सबसे ज़्यादा होगा वो होगा writing an original play based on the given concept. उसको क्या दिया है, एक संकल्पना के आधार पर उसको एक नाटक लिखना है, ठीक है। मैंने उसको जो है वो प्यासा कौआ का हल्का सा आइडिया दे दिया कि किस तरीके से होता है, ठीक है। कोई एक नाटक उसको बता दिया कि इस तरीके से जो राम भगवान है वो वापिस आए थे लंका से रावण को मार के, दीपावली मनाई जाती, तो उसको अपने कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग जब वो चीज़ लिखनी है, ये तो हमें पहले से नोन है, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि उसको जो है वो G20 सम्मेलन के ऊपर कोई एक चीज़ जो है वो लिखनी है, तो जिस चीज़ का हमें प्रॉपर आइडिया ना हो, ठीक है, हमें अमेरिका के बारे में कोई चीज़ लिखनी है या कोई एक ऐसी चीज़ जो नई अभी ट्रेंड में हो रही है, टेक्नोलॉजी है, ठीक है, कोरोना वायरस के ऊपर जब उसको अपने कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग लिखना, तो उसमें क्या करेगा वो अपनी मेंटल एबिलिटी का यूज करेगा, तो उसी को कहा जाता है टैलेंटेड स्टूडेंट। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है वो इसका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक गतिक बुद्धि, जिसको काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस बोलते हैं, रखने वाले बच्चों की अंतिम अवस्था कौन सी हो सकती है? आपको फाइनल स्टेज बतानी है काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंसी के, तो सर्जन, पोइट, ऑपरेटर या पॉलिटिकल लीडर। तो जो काइनेस्थेटिक होते हैं, ठीक है, इंटेलिजेंस, उसकी जो अंतिम स्टेज होती है वो होती है सर्जन। ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। काइनेस्थेटिक का मतलब क्या होता है, जैसे इंटेलिजेंस आप मान लो या काइनेस्थेटिक लर्निंग होती, काइनेस्थेटिक स्टूडेंट भी होते हैं, ये टाइप ऑफ स्टूडेंट में भी काउंट किया जाता है। इसका मतलब क्या होता है कि जब हम किसी काम को कर रहे हैं, ठीक है, तो हम वो काम तो प्रॉपर ढंग से कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ कोई और काम भी कर रहे हैं। ये हमने भी खुद फेस किया है, आप भी इसको जो है वो घर में खुद अपने आप को चेक कर सकते हो। जैसे कि अगर हमें कोई एक क्वेश्चन याद करना है, ठीक है, तो हम उसको कैसे याद करते हैं, बिस्तर पे बैठेंगे, ठीक है, बुक हमने ओपन की, हम उसको याद कर रहे हैं। एक तो होगी वो फर्स्ट स्टेज, ठीक है। दूसरी स्टेज क्या होती है कि <clears throat> हम क्या कर रहे हैं, चल रहे हैं, ठीक है, एक चक्कर लगा रहे हैं, अपने हाथ में हमने कॉपी पकड़ी है और उसको रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। चक्कर जो है वो बार बार हम लगा रहे हैं, आंगन में लगा सकते हैं, ठीक है, कहीं पे भी अपने कमरे में जो है वो बार बार फॉरवर्ड बैकवर्ड जो है वो मूव कर रहे हैं और उस चीज़ को याद कर रहे हैं। और काइनेस्थेटिक का मतलब क्या होता है कि कभी हम लेट के पढ़ रहे हैं, ठीक है, कभी हम चल के पढ़ रहे हैं, कभी मैं किसी हाथ से बॉल को उछाल रहा हूँ, क्वेश्चन भी रिवाइज कर रहा हूँ, ठीक है, एक हाथ में बॉल पकड़ा है, ठीक है, क्वेश्चन रिवाइज कर रहा हूँ, बॉल से भी खेल रहा हूँ, ठीक है, बिस्तर पे बैठा हूँ तो मैं उसको पाँव से उसको टच टच की वो साउंड जो है वो दे रहा हूँ, उसको हिट कर रहा हूँ, ठीक है, कुर्सी पे बैठा हूँ तो कुर्सी के साथ जो है वो मैंने म्यूजिक बजा रहा हूँ, ठीक है, कुर्सी को मतलब हिट करके उससे साउंड निकाल रहा हूँ और उससे जो है वो मैं क्वेश्चन को भी याद कर रहा हूँ। तो काइनेस्थेटिक का मतलब होता है एक जब आप काम करते हो उसके साथ आप मल्टीपल चीज़ों के ऊपर भी फोकस करते हो, उसको काइनेस्थेटिक लर्निंग कहा जाता है। तो काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस की जो अंतिम स्टेज होती है वो होती है सर्जन चिकित्सक, ठीक है, शल्य चिकित्सक। Option A is the right answer. Next question है, गिफ्टेड लर्नर कौन होते हैं? कन्वर्जेंट थिंकिंग वाले, डाइवर्जेंट थिंकिंग, एक्सट्रोवर्ट या वेरी हार्ड वर्किंग। तो ये पहले भी क्वेश्चन किया हमने, गिफ्टेड लर्नर होते हैं डाइवर्जेंट थिंकिंग वाले, ठीक है, डाइवर्जेंट यानी कि एक पॉइंट से क्या करना, मल्टीपल चीजों के ऊपर फोकस करना, उसको कहा जाता है divergent thinking. Option B is the right answer. Next question, सृजनात्मक से संबंधित नहीं है, कौन सी चीज है? क्रिएटिविटी से संबंधित नहीं है, पहले भी करवाई गई है ये, लेकिन ऑप्शन उसमें कुछ अलग थे। पहला है मौलिकता, प्रभाव, उपयोगिता एंड मित व्यक्तिता, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा है वो है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि जब अगर आप किसी ऑप्शन को समझ नहीं पाते हैं तो आपको बताया एलिमिनेट मेथड का आप यूज कीजिए। क्रिएटिविटी में क्या आता है? ओरिजिनलिटी आती है। ओरिजिनलिटी का मतलब है जैसे मैं किसी एक कोई जो है मैं वो बास्केट बना रहा हूँ, ठीक है, बांस की लकड़ी की मैं बास्केट बना रहा हूँ, तो ओरिजिनलिटी शो होगी वहां पे, एक अलग लेवल की क्रिएटिविटी आएगी, इफेक्ट शो करेगा, ठीक है। मार्केट में अगर उसको मैं बेचने जाऊँ तो यूनिक चीज लगेगी वो आपको। मैंने क्या किया, मार्केट जो फूल होते हैं, ठीक है, फ्लावर होते हैं, उनको सुखाया मैंने, ठीक है, और एक फ्रेम के ऊपर जो है वो मैंने फूलों का एक डिजाइन बना दिया, ठीक है। आजकल मार्केट में काफी ज्यादा बिकते हैं, हमारा CSIR Palampur उन चीजों के ऊपर भी फोकस कर रहा है, ठीक है। जैसे कि मैंने कई बार देखा था नेट के ऊपर भी, या उनकी जो जैसे कई बार जो उनका कोई एक मेला टाइप जो है वो लगाया जाता है CSIR के द्वारा, तो उसमें कई ऐसी चीज़ें हैं जो हैंडमेड होती हैं वो वहाँ पे बेची जाती हैं, तो वो एक अलग लेवल की यूनिकनेस शो करती हैं, उसकी अलग यूटिलिटी होती है। तो मितव्ययता, ठीक है, यानी कि जिसका कोई यूज़ ना हो, ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर इसका रहेगा, क्योंकि ये क्रिएटिविटी से संबंधित नहीं है। Option C is the right answer. Next question, which of the following is the principle of forgetting? भूलने का सिद्धांत है, ठीक है, भूलने का, फॉरगेटिंग का, हम चीजों को क्या कर जाते हैं, भूल जाते हैं। तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? कंपिटिटिव है, काउंटर है, रिस्ट्रिक्टिव है, रिफ्लेक्टेड है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रतीप अवरोध, ठीक है, काउंटर इनहेबिटेशन, ये इसका राइट आंसर रहेगा, option number B. Next question से पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। भूलने का सिद्धांत बताया गया, कॉम्पिटिटिव बैरियर, ठीक है, उसमें हम नहीं भूल सकते, ठीक है। रिस्ट्रिक्टिव, जब हमें किसी चीज़ के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई तो हम वहां तक याद कर सकते हैं। रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन से भी चीज़ें याद रहती हैं, लेकिन काउंटर इनहेबिटेशन से हम क्या करते हैं, चीज़ों को भूल जाते हैं, ठीक है, प्रतीक अवरोध से उन चीज़ों को भूल जाते हैं। Option B is the right answer. Next one, निम्नलिखित में से मानसिक विकार के लक्षणों को भी दर्शाया जाता है, ठीक है, निम्नलिखित में से मानसिक विकार के लक्षणों को दर्शाया जाता है, ठीक है, किसके सिवाय, ठीक है, किसके अलावा यहाँ पे बात की गई है, निराशा के, तनाव के, संबंध के या चिंता के। मानसिक विकार के लक्षणों को भी दर्शाया जाता है, ठीक है, तो <clears throat> संबंध के अलावा जो है वो मानसिक विकार के लक्षणों को भी दर्शाया जा सकता है। ऑफ रिलेशनशिप, ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, जनरल लेवल का क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है, मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का बिंदु है, ये कथन है, ये किसके द्वारा कहा गया था। अब देखिए स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन जो है वो आपको ध्यान में रखने, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जितनी भी है, बाकियों में तो आप गैस लगा सकते हैं, लेकिन अगर ये स्टेटमेंट अगर आपको डेफिनेशन याद नहीं है तो फिर यहाँ पे कहीं ना कहीं पे आपके मार्क्स में कमी आने का चांस है। मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना, उन्हें बनाए रखना अध्ययन के बिंदु का एक केंद्र है, और ये कथन जो कहा गया था वो ड्राइवर के द्वारा कहा गया था। ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर। उसने कहा कि finding and maintaining the rule of mental health, जो हमारा सेंटर पॉइंट होता है स्टडी का वो क्या होता है, मेंटल हेल्थ होता है, उसको हम मेंटेन करके रखेंगे, प्रॉपर रूल्स में रखेंगे, तो हम अपनी स्टडी को फोकस कर सकते हैं। ड्रेबर के द्वारा कहा गया था। Option C is the right answer. Next one, निम्न में से राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा जो नेशनल NCF है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 का मार्गदर्शी सिद्धांत नहीं है। NCF is the most important topic. जैसे हमारा इंडियन Education सिस्टम में हमने पेड क्लासेस में डिस्कस किया है कोठारी कमीशन को, उसके बाद national education policy 68, 86, 92 programme of action, उसके बाद NCERT, UGC, universalisation of education, operation black board, mid day meal, NCF, national policy of education 2020, ये आपके डिफरेंट Education सिस्टम में काउंट किए जाते हैं। उसमें से क्वेश्चन है कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 का ये पॉइंट नहीं है, ठीक है, तो कौन सा है यहाँ पे? पहला ऑप्शन दिया ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना, ठीक है, कि आउटर साइड लाइफ से भी जो है वो हमें लिंक करना है। तो NCF तो यही बोलता है कि ज्ञान को हमें जितना ज़्यादा हम उसको बाहर लेके जा सकें, प्रीवियस नॉलेज के साथ लिंक करें, नए नॉलेज के साथ लिंक करें, वो ज़रूरी है। सेकेंड है to free education from system, ठीक है, इसमें यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक है इंग्लिश में, यानी कि पढ़ाई को तंत्र प्रणाली से मुक्त करवाना, ठीक है, जो स्ट्रेस है, ठीक है, उन चीज़ों से थोड़ा सा फ्री करना Education को, ताकि चीज़ों को हम आसानी से सीख सकें। जो एक पुराना ट्रेडिशन मेथड चला उसको थोड़ा हटाना है। थर्ड आता है यहाँ पे इंग्लिश में शिक्षा देना, तो ये चीज़ जो है वो गलत है, क्योंकि जो एनसीएफ है वो हमें क्या बोलता है, एनसीएफ ये बोलता है कि जो जैसे कोठारी कमीशन में भी कहा गया था, उसके बाद नेशनल पॉलिसी ऑफ Education 2020 में भी यही चीज़ कही गई कि मदर लैंग्वेज को हमें सबसे पहले प्रेफर करना है, then हम हिंदी को प्रेफर करेंगे, फिर हम एक इंग्लिश लैंग्वेज को प्रेफर करेंगे। तो इंग्लिश में Education देना ये जो है वो एनसीएफ के द्वारा नहीं कहा गया था डायरेक्ट, उसमें 3 लैंग्वेज फॉर्मूला हम यूज करते हैं बेसिकली, तो उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन सी जो है वो आपका गलत है, ठीक है। और लास्ट है कि विकास के लिए अवसर उपलब्ध करवाना, ये तो बेसिक सी चीज़ है, जब हम अगर Education ले रहे हैं तो हमें अपॉर्चुनिटी जो है वो हर किसी क्षेत्र में मिलनी चाहिए। तो option A, B and D ये आपके एनसीएफ 2005 के साथ मैच करते हैं, बट ऑप्शन सी मैच नहीं करता, इसलिए राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीएफ 2005 के दस्तावेज में भाषा के लिए निहित है, भाषा के लिए बात की गई है कि the national curriculum framework document for language contain, तो उसमें जो है वो एक भाषा की बात की गई है। ऑप्शन ए जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। उसके दस्तावेज की बात की गई है, ना कि 3 लैंग्वेज फॉर्मूले की। आप ध्यान रखेंगे डॉक्यूमेंट में जो है वो बेसिकली इंग्लिश लैंग्वेज को प्रेफर किया जाता है, तो एक सिंगल लैंग्वेज के लिए ऑप्शन ए जो है एक भाषा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा की रूपरेखा एनसीएफ 2005 के दस्तावेज भाषा के, सेम क्वेश्चन आपका, एक भाषा इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीएफ 2005 के आधारभूत सिद्धांतों में कौन सा प्रिंसिपल जो है वो इंक्लूड नहीं किया जाता है? आपको बताना है। पहला है गुड एग्जामिनेशन को ऑर्गेनाइज करना, not importance to memorisation, ठीक है, पुस्तकों से विशिष्ट ज्ञान प्राप्त करना, ज्ञान को वास्तविक जीवन से जोड़ना। तो पिछले क्वेश्चन की तरह ही है कि एनसीएफ में कौन सा पॉइंट ये ऐड नहीं किया जा सकता। तो पहला क्या है कि इसमें बताया गया, जैसे ऑप्शन डी को हम देखते हैं वास्तविक जीवन से जोड़ना, तो ये तो जरूरी है कि उसको रियल लाइफ से जोड़ा जाए, ठीक है। अब जैसे किसी हम बच्चे को पढ़ा रहे हैं कि आपको जो है वो कुछ गाड़ियों के नाम लिखने हैं, जैसे जो छोटे बच्चे होते हैं 5th 6th की क्लास के बच्चे जो होते हैं उनको होमवर्क दिया जाता है कि आपने 10 एनिमल्स के नाम लिख के आने हैं या 10 आपने जो है वो व्हीकल्स के नाम लिख के आने हैं। अगर मैं ये बात यहाँ पे बताऊं कि अगर कोई एक बिल्कुल बैकवर्ड एरिया का कोई एक पर्सन है, ठीक है, कोई बच्चा है, तो उसने एक एग्जाम्पल हवाई जहाज लिखा है या ट्रेन लिखी है। अब जैसे अगर हिमाचल की बात करें तो हमारे चंबा साइड या लाहौल स्पीति साइड कोई भी ट्रेन नहीं जाती है। डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, शिमला में है, ऊना में है, ठीक है, 3 या 4 रेलवे ट्रैक हैं टोटल, ठीक है, टोटल 4 है बेसिकली। तो वही जाते हैं। अगर मैं एक चंबा या लाहौल स्पीति की बात करूं, अगर उस बच्चे ने कभी ट्रेन देखी नहीं है, ठीक है, तो उसको उसका पता नहीं होगा। तो नॉलेज वही दिया जाए जो रियल लाइफ से जुड़ा हो, जैसे बस का एग्जाम्पल दे दो बच्चे को, ठीक है, तो करिकुलम उस तरीके से फ्रेम होना चाहिए कि वो रियल लाइफ से कोरिलेट करे। नेक्स्ट बताया गया था कि पुस्तकों से स्पेसिफिक नॉलेज को प्राप्त करना, हाँ ये ज़रूरी है कि Education जो है वो बुक से जब हम प्राप्त करें तो एक स्पेसिफिक नॉलेज हो, ठीक है, एक डीप नॉलेज हो कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, ऐसा ना कि जर्नल सा नॉलेज दे दिया और बात खत्म कर दी, नहीं, उसका एक प्रॉपर एक नॉलेज जो है वो होना चाहिए। नेक्स्ट है कि रटने को महत्व ना देना, तो ये भी बिल्कुल सही कहा गया कि रोट मेमोराइजेशन, रोट लर्निंग नहीं होनी चाहिए, रट्टाफिकेशन नहीं होनी चाहिए, ठीक है, मेमोरी में आपकी चीजें जाएं लेकिन समझ के जाएं, तो ऑप्शन बी भी बिल्कुल सही कहा गया। गुड एग्जामिनेशन की बात की गई तो ऑर्गेनाइज गुड एग्जामिनेशन नहीं, गुड एग्जामिनेशन का मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ परीक्षा का प्रयोजन करवा लिए, उसको इस तरीके से पढ़ाया जाए, उस तरीके से करिकुलम फ्रेम किया जाए कि जिस लेवल के आजकल क्वेश्चन आ रहे हैं, देखिए क्या होता है +2 लेवल तक हमें सिर्फ थ्योरी वाला पोर्शन करना होता है, मैथ का कोई क्वेश्चन है हम लिख के आते हैं, ठीक है, साइंस का क्वेश्चन है लिख के आते हैं, लेकिन जब हम जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाते हैं तो जितना क्वेश्चन है वो लिखने वाले नहीं है, वो सारे MCQ की फॉर्म में आते हैं। तो अब जो हमारा धीरे धीरे ट्रेंड चेंज हो रहा है, करिकुलम में चेंज किया गया कि अगर 100 मार्क्स का पेपर है तो उसमें 80 क्वेश्चन जो है वो आपके थ्योरी के आएंगे, ठीक है, और सॉरी 80 मार्क्स का पेपर जो है वो आपका थ्योरी का आएगा और 20 मार्क्स के जो है वो आपके fill in the blanks, true false या MC question based question आएंगे, ठीक है। तो ये नया अभी ट्रेंड चेंज किया गया, CBSE ने पूरा ही चेंज कर दिया कि 70 क्वेश्चन आपके डायरेक्ट MCQ के आएंगे और 30 मार्क्स का जो है वो आपका थ्योरी वाला पोर्शन आएगा। तो ये धीरे धीरे क्या हो रहा है, हमारा चेंज आ रहा है। तो गुड एग्जामिनेशन वाला पॉइंट यहाँ पे गलत है, ऑप्शन ए जो है वो NCF 2005 का पॉइंट नहीं है, प्रिंसिपल नहीं है, option A is the right answer. Next one, पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी में आपको बताना है कौन सी चीज जो है वो टीचर के द्वारा उपलब्ध होनी चाहिए या स्कूल मैनेजमेंट के द्वारा करवाई जानी चाहिए। कोई एक ऐसा बच्चा जो पांचवी क्लास में पढ़ता है और विजुअली इंपेयर्ड है, उसको कम दिखाई देता है, तो पहला तो ये पॉइंट कहा गया कि निचले स्तर के कार्य करने के लिए उसको छूट मिलनी चाहिए, कि अगर उसको कोई काम दिया तो उसको छूट मिलनी चाहिए, ठीक है, उसको वहां पे अलो किया जाना चाहिए कि आप थोड़ा काम करके लाओ, ठीक है, ये भी सही है, गलत नहीं है, ठीक है। माता पिता और मित्रों द्वारा उसके दैनिक कार्यों करने में सहायता दी जानी चाहिए, हाँ ये भी सही है, ठीक है। अब जिसको दिखाई नहीं देता है तो उसके दोस्त जो हैं वो उसकी सहायता कर सकते हैं, उसके माता पिता जो हैं वो उसकी सहायता कर सकते हैं, ये पॉइंट भी गलत नहीं है। थर्ड में कहा गया कि उसके साथ जो है कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए, ठीक है, और श्रव्य सीढ़ी के माध्यम से सहायता उपलब्ध करवानी चाहिए। हाँ ये बात तो बिल्कुल सही यहाँ पे कही गई कि क्लासरूम में सामान्य तरीके से जो है वो व्यवहार किया जाना चाहिए, ठीक है, और उसको एक्स्ट्रा सपोर्ट जो है वो वहाँ पे प्रोवाइड किया जाना चाहिए।
अब दृष्टि बाधित की बात की गई है, जिसको दिखाई नहीं देता, अब उसको कहा गया कि श्रव्य सीढ़ी, यानी कि उसको ऐसी कोई टेक्नोलॉजी वहां पे दे दी, जैसे सीढ़ी दे दी जहां जिससे वो सुन सके, ऑडियो सीडी उसको दे दी, ठीक है, जिससे वो चीज़ों को सुन सके, तो ये भी पॉइंट सही है। नेक्स्ट आता है ऑप्शन डी, कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए। तो स्पेशल ट्रीटमेंट बच्चों के लिए हाँ होता है कि जिसको नहीं वहाँ पे जो है वो दिखाई दे रहा है तो उसको प्रॉपर ढंग से जो है वो स्कूल मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसका जो है वो वहाँ पे ध्यान रखा जाए। ऑप्शन आपके डी A B C D सारे सही हैं, बट जो मेन हम जिसको प्रेफर करेंगे वो कौन सा यहाँ पे राइट आंसर है, तो वो है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि यहाँ पे स्कूल की बात की गई है, ठीक है, स्कूल की विद्यार्थी की बात की गई है जिसको कम दिखाई देता है। तो पहला तो कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाए, और मेन चीज क्या कही गई है, मेन ये कही गई है अगर उसको दिखाई कम देता है तो उसको ज्यादा से ज्यादा चीजें आप वैसी बताओ जो वो सुन सके। तो ऑडियो सीडी की बात जो है जिसको हम ज्यादा प्रेफर करेंगे, सो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में ए बी और डी ये गलत नहीं है ऑप्शन, लेकिन इनमें से आपको कई बार क्वेश्चन में ऐसा आता है कि आपके ऑप्शन सारे सही होते हैं, लेकिन आपको बताना जो मेजोरिटी वाला क्वेश्चन है, मेजोरिटी वाला आंसर जो है जिसके साथ ज्यादा मेजोरिटी वहां पे जा सकती है, तो वो कौन सा राइट आंसर होगा, तो ऑप्शन सी जो है वो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा 5 के न्यून दृष्टि वाले बालकों को <clears throat> विजुअली इंपेयर्ड हैं बच्चे, ठीक है, ये भी सेम क्वेश्चन है, जिनको दिखाई कम देता है, कक्षा 5वीं के बच्चे हैं, तो एज अ टीचर या एज अ स्कूल मैनेजमेंट क्या चीज़ वहां पे करनी चाहिए, तो सेम क्वेश्चन है, ठीक है, कोई इसमें चेंज नहीं है, ठीक है, कि उनको जो है वो नॉर्मल बिहेव करना है और सीडी के माध्यम से जो है ऑडियो सीडी के माध्यम से जो है वो उसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवानी। सेम क्वेश्चन है, ठीक है, कोई भी इसमें वो चेंज नहीं है, option C is the right answer. Next question, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 41 व 46 किसके कल्याण से संबंधित है? <clears throat> ठीक है, जो आर्टिकल 41 और 46 हैं वो किस चीज़ से रिलेटेड हैं, क्योंकि अभी हमारा पेड क्लासेस में आर्टिकल का कॉन्सेप्ट नहीं हुआ है, तो जल्दी ही आपको एक क्लास उसकी भी मिलेगी जिसमें संविधान के जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस के जितने भी आर्टिकल करवाए गए हैं, जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, डायरेक्ट प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है, उन सभी को हम एक बार डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन है कि आर्टिकल 41 और 46 किसके साथ रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है जो इकोनॉमिकल बैकवर्ड पीपल होते हैं, ठीक है, आर्थिक रूप से पिछड़े व्यक्तियों से। ये चीज़ें फिक्स होती हैं, आप इसमें कोई भी चेंज नहीं कर सकते, अपनी मर्जी से आप ये नहीं बता सकते कि ए और बी तो दोनों सेम टू सेम लग रहे हैं, नहीं, ये दोनों अलग है। अगर मैं ये कहूँ कि राइट टू Education, तो राइट टू Education जो है वो हमें आर्टिकल 21A ही बताता है, आप इसको चेंज नहीं कर सकते। आर्टिकल 45 भी Education के बारे में बताता है, जो हमारा फंडामेंटल राइट है ठीक है, 21A, उसके बाद DPSP है आर्टिकल 45 एंड फंडामेंटल ड्यूटी है 51A के। तो ये जो है ये भी हमें Education के बारे में बताता है, लेकिन राइट टू Education जो है वो हमारा 21A है। तो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन में आप कोई भी चेंज नहीं कर सकते, ये आपको ध्यान रखना है। आर्टिकल 41 और 46 जो है वो वेलफेयर से जुड़ा है इकोनॉमिकल बैकवर्ड पीपल से, कि it is the responsibility of the government the welfare of economical backward people, ST, SC, OBC, ठीक है, या अदर इकोनॉमिकल बैकवर्ड पीपल, उनसे related option is the right answer. Next one है, शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्य चर्चा शब्दावली की ओर संकेत करती है। In the field of education, तो करिकुलम है वो किस चीज के साथ रिलेट करता है? करिकुलम, तो करिकुलम का मैंने आपको मीनिंग बताया था किस चीज के साथ रिलेट करता है। करिकुलम का मतलब होता है syllabus plus co curricular activity. जैसे कि कोई एक बच्चा 5वीं क्लास में पढ़ता है तो उसका करिकुलम जो है वो कैसा होगा, पहला तो आएगा उसका सिलेबस, सिलेबस आएगा जो उसको 7 सब्जेक्ट लगे हैं वो सिलेबस, और उसके साथ उसकी क्या आएंगी एक्टिविटी। एक्टिविटी मॉर्निंग असेंबली हो रही है, ठीक है, कोई स्पोर्ट्स की चीज़ हो रही है, ठीक है, कोई गेस्ट लेक्चर है या कुछ भी है, ठीक है, कोई किसी दिन कोई उसको जो है वो कोई जादू सिखाने आया है, पीटीएम है, जितनी भी स्कूल की एक्टिविटीज़ होती हैं वो को करिकुलर में काउंट की जाती है, चाहे कोई फंक्शन, एनुअल फंक्शन है, कोई टैलेंटिंग का शो है, तो ये सारी को करिकुलर एक्टिविटी में आती है। तो करिकुलम जो है वो यहाँ पे बताता है विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। कंप्लीट की बात की गई है, कंप्लीट प्रोग्राम की बात की जा रही है यहाँ पे, कंप्लीट स्कूल प्रोग्राम, एक दिन का पूरा कार्यकाल जिसमें पढ़ाई भी है और एक्टिविटी भी है, जो बच्चा डेली एक्सपीरियंस करता है उसको कहा जाता है करिकुलम। ठीक है, ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव Education या इंक्लूसिव जो डायरेक्शन है वो क्या हमें बताती है? तो इसमें जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है डाइवर्सिटी इन the classroom, यानी कि जितने भी बच्चे हैं, चाहे नॉर्मल स्टूडेंट है, डिसेबल स्टूडेंट है, मेंटली रिटार्डेड हो, फिजिकल इंपेयर्ड हो, विजुअल हो, स्पीकिंग की प्रॉब्लम हो, लोकोमोटर में हो, ठीक है, हियरिंग लॉस हो, कोई भी अगर बच्चे को प्रॉब्लम है तो वो सेम ही एक ही छत के नीचे जो है बच्चों को पढ़ाया जाता है। ये चीज़ बताई जाती है समावेशी शिक्षा में या जो इंक्लूसिव डायरेक्शन है उसमें। सो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समावेशी विद्यालय किस चीज के साथ जुड़ा है ये आपको बताना है। तो समावेशी विद्यालय जो है वो भी यही चीजों के साथ जुड़ा है, जैसे मैंने आपको बताया कि उसमें एक ही छत के नीचे नॉर्मल स्टूडेंट और डिसेबल स्टूडेंट पढ़ सकते हैं। तो विद्यार्थियों की क्षमताओं के परवाह किए बिना सभी के अधिगम परिणामों को सुधारने के लिए प्रतिबंध होता है, यानी कि सभी के ऊपर फोकस करना है, ठीक है, चाहे वो गिफ्टेड हो, स्लो लर्नर हो, एवरेज हो, डिसेबल हो, ठीक है, टैलेंटेड हो, कोई भी बच्चा, सभी को एक तरीके से ट्रीट किया जाता है। उसके बेसिकली टीचर्स का काम क्या होता है, इंप्रूव करना उसकी लर्निंग आउटकम में, ठीक है। ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंक्लूसिव स्कूल, तो ये आपका सेम क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हुआ है, ठीक है, ये इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी ही रहेगा। सेम क्वेश्चन है प्रीवियस का ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू the gifted learner, प्रतिभाशाली जो होते हैं, ठीक है, जो गिफ्टेड लर्नर होते हैं उसके बारे में हम कौन सी चीज़ कह सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको क्लास सेकंड में कराया गया था। ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्य विद्यालय अथवा उपलब्ध नहीं करा सकते, ठीक है। जैसे कि जो गिफ्टेड लर्नर होते हैं उनको क्या क्या करवाया जाता है कि उनको उनकी जो नीड है, ठीक है, उनको हम जो नॉर्मल स्कूल होते हैं वो उनको प्रोवाइड नहीं करवाई जाती हैं ऐसी चीज़ें। मैंने एग्जाम्पल के साथ भी रिलेट किया था क्लास सेकंड में, जैसे कि कोई एक बच्चा उसको बांसुरी बजाना आती है, ठीक है, तो एक स्कूल है वहाँ पे म्यूजिक का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है ना, तो वहाँ पे म्यूजिक एज अ सब्जेक्ट है, ठीक है। एक ऐसा स्कूल है वहाँ पे म्यूजिक है लेकिन वहाँ पे म्यूजिक का टीचर नहीं है, या फिर एक ऐसा स्कूल जहाँ पे म्यूजिक का टीचर भी है, म्यूजिक रूम भी है, म्यूजिक सब्जेक्ट भी है, लेकिन वहाँ पे बांसुरी की कोई पे कोई बात ही नहीं की गई है, सिर्फ वहाँ पे हारमोनियम सिखाया जाता है, ढोलक सिखाया जाता है, ठीक है, और बैंड जो है वो सिखाया जाता है। नॉर्मल स्टूडेंट में यही चीज़ होती है, ठीक है। अगर कोई एक गिटार अगर सिखाना है किसी एक 10th class के बच्चे को, तो स्कूलों में ऐसी चीज़ें नहीं वो प्रोवाइड करवा सकते, इसलिए गिफ्टेड लर्नर के लिए ऐसी चीज़ें स्कूल में नहीं जो है वो प्रोवाइड करवा सकते जैसा कि बच्चा रिक्वायर करता है। ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, राइट टू Education, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को, ठीक है, कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करना होता है आपको बताना है कि समय पर उपस्थित रहना, दूसरा है कि कोर्स को जो है वो टाइमली कंप्लीट करना, कि एक अगर मैथ की बुक अगर कोई टीचर पढ़ा रहा है तो वो एक साल में कंप्लीट होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि पेपर भी फाइनल हो जाए और उसका सिलेबस ही खत्म ना हो, ठीक है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। थर्ड है पाठ्यक्रम को, हाँ ये सेम चीज़ बताएगी, सिलेबस आपका कंप्लीट होना चाहिए। सेकंड में बताया गया पाठ्यक्रम का संचालन पूरा करना होगा, ठीक है, यानी कि जो कोर्स है जिसमें करिकुलम की बात करते हैं, syllabus plus co curricular activity, वो चीजें दोनों होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ सिलेबस सिलेबस कराया, करिकुलर एक्टिविटी एक भी नहीं करवाई, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जब भी करिकुलम की बात आती तो जो डेली एक्सपीरियंस होता है जिसमें ओवरऑल एक्सपीरियंस को स्कूल मैनेजमेंट के द्वारा अरेंज किया जाता है, जिसमें बच्चा मल्टीपल चीज़ों के बारे में सीखता है, तो वो जो है वो करिकुलम का एक मेन एस्पेक्ट है, जिसमें <clears throat> तो RTE जो 2009 है, राइट टू Education, उसमें ये तीनों चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। सो ये आज की क्लास के हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि साइकोलॉजी के साथ रिलेट करते हैं, इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, और जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे जुड़ूंगा। एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर करें। Okay, thank you so much.